मिस्टर दामोदर, यू आर अंडर आरेस्ट चार्ज के है? हरशद नाम के आई विटनिस के मुर्डर का इल्जाम है तुम पर एई! हरशद, डरने के कोई ज़रूरत नहीं है, जो कुछ भी हुआ है, एसपी साब को क्लियरली बताओ सर, दामोजी से सियाई साब को शायद कुछ परसनल दुश्मनी है इसलिए Human Rights Officer का खुन, दामो भाई ने किया ऐसा गवाही देने के लिए, C.I. साब ने मुझे फोर्स किया था इतना ही नहीं सर, दामोजी के डुपलिकेट से मेरे फेक मडर का वीडियो भी इन्होंने बनवाया है उसके बाद C.I. साब के एक अस्टडी में मुझे किसे ने मारने के कोशिश की, तो मैं वहाँ से किसी तरह भाग निकला, सर Mr. Shankar, Department ने पावर पब्लिक को प्रोटेक्ट करने के लिए दिया है अपने परसनल यूज करने के लिए नहीं इतने दिन तुने मेरे लोगों के साथ खेला अब तेरी बारी है मुझे पता था कि तेरा आदमी मुझे पर नजर रख रहा है अब अपना इंफ्लेंस यूज करके तुम्हें आसानी से सस्पेंड करवा सकता हूँ अगर बचना चाहते हो तो मेरे पार प्रोजेक्ट्स पर लगे अलिगेशन्स क्लियर करें वो कौन थे साँ? तो वो तही मेरा आखरी दिन हो गए मेरी वज़े से आपको सर जुकाना पड़ा सर दामूने मेरे बीवी बच्चों को किड्नैप कर लिया थे और उन्हें मारने की धमकी दी थी मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था मुझे माफ कर देना सर वो मुझसे नहीं बच पाएगा मेरे भाई की मौत का कारण भी भाई को मारा? आई जी सर ने मुझे वो फाइल दी तब पता चला तब ही मैने दामू को खत्म करने का फैसला की लेकिन टार्गेट मिस हो गया शंकर का टार्गेट कभी मिस नहीं होता मैं जानता हूँ तुमने कोई गलती नहीं की थी उस वक्ड जो कुछ भी हुआ था वो सब तुम्हारे भाईया ने मुझे बताया बरने वाला ह्यूमन राइट्स ओफिसर तुम्हारी भाभी का क्लास्मेट था लोगों को इस पावर प्लांट से हानी पहुँचेगी इस सिलसिले में आपका सपोर्ट चाहिए सर्थ अब रेखा के दोस्ते इसलिए नहीं बल्कि इन्सानित के लिए अच्छा काम कर रहे हैं इसलिए आपको मेरा पूरा सपोर्ट रहेगा ये प्रोजेक्ट किसी भी हाल में पूरा नहीं होगा ट्रस्ट मी, इस प्रोजेक्ट में आफिसर का इंटरफेरेंस दामो को पसंद नहीं आया इसी लिए उसने हुमन राइट्स आफिसर को माल डाला उसके बाद तुम्हारे भाईया ने केस की सारी डिटेल्स एस पी अरजुन राव और मिनिस्टर नागराज को बताई उन लोगों ने तुम्हारे भाई का साथ देने का वादा किया कुल मिलाकर पंदरा सो लोग रहते हैं सर हमारे गाउ में बच्चों को पढ़ाई के लिए तीन किलोमेटर चलना पड़ता है हमने नजदिक स्कूल खुलने की कोशिश की तो दामोदर ने उस जगह पर कबजा कर लिया विद्या सब बच्चों का हक है मुझे कुछ और टाइम दिजिए आपके गाउं में जल्दी ही स्कूल खुलेगा बरोसा रखिए थेंक्यू सर इनके ब्रिक फैक्टरी लिगल है फिर भी आप इनसे जबरदस्ती रिश्वत मांग रहे हैं ऐसी कंप्लेन लिखवाई है नहीं सर ये तो स्कूल के काम से आए है अरे जूट है सर आप चाहे तो फोल्डर खोल के दिख लिजिए पांच लाग लाने को कहा था इस लाइं सर मैंने कोई डिमांड ने की है हां सर आपको जो भी कहना इंटरोगेशन में कहिए अब सब कुछ क्लियर है सर दामू ने जान भुछ कर मुझे इस केस में फसाया आपको इस केस में फसाकर उन्हें क्या फाइदा होगा दामू इंलीगली एक पावर प्लांट कंस आल रहा है ऐसे लोगों को माफ नहीं करना चाहिए सर इसी सिलसले में जिस हुमेन राइट्स ओफिसर का मडर हुआ था उसकी जानकारी मनें एस पी अर्जुन राओ को दी थी येस सर उस केस पर हमारे डिपाट्मेंट ने डीप इन्वेस्टिगेशन भी की थी फिर कुछ अबने पावर प्लैंड के लिए मुझसे 10 करोड के रिश्वत मांगी थी जब मैंने ना का तो मुझे कई तरह से ब्लैक मेल भी किया हम दिन रात मेहनत ऐसे करप्ट ओफिसर्स की जेब भरने के लिए नहीं करते हैं सर इन्हें कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए उन लोग जब भरत बेल पर घार वापस आया तो सारे के सारे न्यू चैनल्स वाले उसी की बद्दामी कर रहे थे रिश्वत लेने के कारण पकड़ेगे कलेक्टर भरत के केस में कुछ नई बाते सामने आई हैं हमें शक है कि हाले में जिस यूमन राइट्स ऑफिसर का मर्डर हुआ था उस ऑफिसर के कलेक्टर भरत की पत्नी रेखा के साथ नाजायस संपन थे इसलिए भरत ने उस ऑफिसर का मर्डर कर दिया पुलीस अभी तक इस केस की छान बीन कर रही है ये सब क्या है भाईया सुनो बहन परिशान मत हो हम जानते हैं कि सज क्या है इनका तो काम ही है दूसरों पर कीचर उचालना आप से कुछ बात करनी है पापा मुझे पता है तुमने कोई गालती नहीं किये मैंने गल्दी किये पापा बच्पन में उस लड़के की मौत का करण शंकर नहीं था पापा मैं था आपकी एज़द बचाने के लिए वो खुद जेल चला गया तुम पापा से इस बार मैं कुछ नहीं कोगी प्रॉमिस करू आपकी बात मानकर हम से दूर भी हो गया यह बात मुझे पहले बता देने चाहिए थी यह बात उसने मुझे उस दिन क्यूं बताई यह समझने में मैंने थोड़ी देर कर दी अंकल जी मैं बहन और जीजा जी को कुछ दिनों के लिए अपने घर ली जाना चाहता हूँ उनको थोड़े चेंज की ज़रूत है ठीक है बेटा दादा जी दादा जी क्या बात है मेरे साथ आईए और देखिए यह क्या हो गया बेटा मेरा बेटा लोगों की भलाई के लिए एक जंग लड़ा था उसे उन्होंने जलिल किया और फिर उसकी मौत की वज़े बन गए ओए जोकर है वो तूने क्या सोचा इस गधे में इतनी अकल है कि यह प्लान बना सके जिस कलेक्टर भरत ने आत्महत्या की थी वो मेरा भाई था उसके गम में मेरे पिता ने रात दिन आसु बहाए तेरे पार्टनर्स को तेरे हाथों मरवा कर वही एविडेंस बना कर तेरे नाम का शूटेट साइट ओर लेकर आया हूँ मैं और्डर ना भी मिलता तो भी मैं तुझे मार देता लेकिन लीगली मारने का मजा ही अलग है तेरा किस्सा खलास सब लोग सुनो इसको मेरी आखों के सामदे मार के यहीं जला दो सब मार कुए नाइस साइस्प़ेंर थाय दो ऑर भाह अ सकते हुआ प्ट讃 प्टना में अधोया रहाए झाल प्रण πरेंक प्रीजिए के राए-जि डाए-जि टॉकरिवे जो प्रूब प्रणी के जिए नॉकरिए फ्रीप टारी जोड़ी कोशिए अॉकरिए, जिए प्रुडर प्रूर साइब! कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दोसमाई जयाobed कर दोसमाई